Hello everyone, welcome back to my channel. So आज के video में आपके साथ शेयर करूंगी French braid hairstyle की video. अगर आपको ये video अच्छी लगती है प्लीज़ video को लाइक शेयर channel को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो आप ये फाइनल लुक देख सकते हो, French braid काफ़ी ज़्यादा सुंदर हुई है। ये मैंने अपने ब्रदर की hairstyle की है और हमने बीच में फ्लावर्स भी लगाए हैं। ये हमने लोकल स्टोर से ही बाय किए हैं। ये एक रिक्वेस्टेड video है, मुझे काफ़ी टाइम से रिक्वेस्ट आ रही थी कि हमारे साथ आप अपने ब्रदर के कोई hairstyle के video share करें। सो friends, चलिए स्टार्ट करते हैं आज की video. French braid हमने ड्राई हेयर्स पे की थी। उसके सबसे पहले हमने बालों को अच्छे से वॉश कर लिया था। आप उसके बाल देख सकते हो कम्प्लीटली ड्राई हैं। आप चाहे तो ऑयली हेयर्स पे भी French braid कर सकते हैं, बट हमने यहाँ पे ड्राई हेयर्स पे की है। और सबसे पहले हम उसके बालों पे सीरम लगाएंगे। आप कोई भी सीरम यूज़ कर सकते हो, आप चाहे तो लिवॉन सीरम यूज़ कर सकते हो, स्ट्रिक्स का यूज़ कर सकते हैं। आपको सीरम अपने बालों की लेंथ पे लगाना होता है। कभी भी आप सीरम अपने स्कैल्प पे ना अप्लाई करें, इससे आपके बाल काफ़ी ज़्यादा ग्रीसी और ऑयली से हो जाएंगे। आप देख सकते हो हम उसके बिल्कुल लेंथ पे ही ऑयल सीरम अप्लाई कर रहे हैं। अगर video friends आपको थोड़ी सी भी हेल्पफुल लग रही है, प्लीज़ video को लाइक शेयर channel को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मैं आपके साथ और भी राजवीर के अच्छे अच्छे hairstyles share करूँगी। ये hairstyle काफ़ी ज़्यादा सुंदर हुआ था, ना ही इसको करने में ज़्यादा टाइम लगता है, ओनली फाइव सिक्स मिनट्स ही लगते हैं। तो आप ये hairstyle कर सकते हैं। आप इस hairstyle को पार्टी वगैरह में भी कैरी कर सकते हैं। टीनेजर्स पे भी ये hairstyle काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है, काफ़ी ज़्यादा सिंपल और काफ़ी अच्छी लुक आती है। सीरम लगाने का friends काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट स्टेप होता है, क्योंकि सीरम लगाने से आपके बाल नेचुरली काफ़ी ज़्यादा शाइनी हो जाते हैं, आपके बाल टैंगल फ्री हो जाते हैं। इससे आपके बालों में जो भी टैंगल्स वगैरह होती है वो काफ़ी ज़्यादा ईजिली निकल जाती हैं। तो आप देख सकते हो काफ़ी ईजिली टैंगल्स जो थी राजवीर के बालों में वो निकल गई हैं। अब हम French braid करना स्टार्ट करेंगे। French braid करने के लिए friends जैसे हम पफ करते हैं, सबसे पहले आगे से पार्टीशन करनी है। जैसे हम पफ के लिए पार्टीशन करते हैं उसी तरह के उसी तरीके से friends आपको आगे से पार्टीशन कर लेनी है। आप देख सकते हो सीरम लगाने से उसके बालों में कितनी ज़्यादा अच्छी सी शाइन आ गई है। उसके बाल बिल्कुल भी रफ़ नहीं लग रहे, ड्राई नहीं लग रहे। सीरम आपको ज़रूर लगाना चाहिए जब भी आप हेयर वॉश करते हैं। तो आपको एक सिंपल ब्रेड बना लेनी है और एक एक साइड से friends आपको एक एक लेयर बीच में ऐड करती जानी है। ये hairstyle काफ़ी ज़्यादा सुंदर बनता है और काफ़ी ज़्यादा इजी होता है इसको करना। टीनेजर्स के लिए भी ये hairstyle काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है। ये काफ़ी ज़्यादा सिंपल और यूनिक लुक देता है। आप देख सकते हो किस तरीके से हम राजवीर के French braid कर रहे हैं।
अगर आपकी और भी कोई रिक्वेस्ट है तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हो, मैं ज़रूर कोशिश करूँगी कि मैं वो वाली वीडियो बना सकूँ। आपको ज़्यादा लूज़ नहीं करनी है क्योंकि बाद में काफ़ी ज़्यादा लूज़ हो जाती है। फ्रेंड्स, आप देख सकते हो French braid करना काफ़ी ज़्यादा इजी है। जो हम ब्रेड बना रहे थे, एक एक साइड से आपको जो सेक्शन है वो ऐड करते जाना है। बिल्कुल टाइटली आपको French braid करनी है क्योंकि बीच में फ्रेंच से थोड़ी सी लूज़ हो जाती है। आप इसे ऐसे भी रख सकते हो, बट हमने बीच में फ्लावर्स लगाए थे, वो हमने लोकल स्टोर से बाय किए थे। ट्वेंटी रुपीज़ में हमें काफ़ी ज़्यादा फ्लावर्स मिल गए थे। French braid को करना फ्रेंड्स काफ़ी ज़्यादा आसान है, इससे करने में ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता है और लुक भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी आती है। French braid करने के लिए फ्रेंड्स आपके बालों में कोई भी टैंगल्स नहीं होने चाहिए, आपके बाल धुले हुए होने चाहिए। आप चाहे तो ऑयली हेयर्स पे भी French braid कर सकते हैं, बट हम ड्राई हेयर्स पे कर रहे हैं। ड्राई हेयर्स पे French braid काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगती है, काफ़ी ज़्यादा अच्छा लुक आता है। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो French braid करना काफ़ी ज़रा आसान है, ज़रा टाइम भी नहीं लगता है और इसका लुक भी अच्छा आता है। आप इसे पार्टी वगैरह में भी कैरी कर सकते हो ऐसा हेयर स्टाइल। टीनेजर्स हो जहाँ आप, तब भी आप इस हेयर हेयर स्टाइल को ईज़िली कर सकते हैं, ज़रा टाइम भी नहीं लगेगा और लुक भी काफ़ी ज़रा अच्छा आएगा। अगर फ्रेंड्स आप राजवीर के ऑयलिंग की वीडियो या आप कोई हेयर स्टाइल की वीडियो देखना चाहते हो, आप ज़रूर मुझे कमेंट करके बताएं, मैं ज़रूर कोशिश करूँगी कि मैं वो वाली वीडियो बना सकूँ। तो आप देख सकते हो फ्रेंड्स उसकी French braid काफ़ी ज़्यादा अच्छी हो रही है। बिल्कुल टाइटली आपको करनी है क्योंकि ये बाद में काफ़ी ज़्यादा लूज़ हो जाती है। एक एक लेयर दिखनी चाहिए। राजवीर के हेयर फ्रेंड्स काफ़ी ज़्यादा लॉन्ग है और silky है। इसके बालों में हेयर स्टाइल काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा है ये और काफ़ी ज़्यादा नीट एंड क्लीनली हुआ है, एक एक लेयर दिख रही है क्योंकि इसके बाल काफ़ी ज़्यादा लॉन्ग है और silky भी है। सीरम लगाने से बालों में काफ़ी ज़्यादा अच्छी सी शाइन आ गई है। उसके अलावा फ्रेंड्स आप अपने बालों को नेचुरली लॉन्ग एंड स्ट्रॉन्ग बनाना चाहते हो तो आपको ज़्यादा शैम्पू, कंडीशनर, सीरम चेंज नहीं करने चाहिए। आपको अपनी हेयर केयर रूटीन एक ही रखनी चाहिए। आप जो सीरम यूज़ करते हो या कोई शैम्पू या कंडीशनर यूज़ करते हो, एक ही आपको रखना चाहिए। अगर आप बार बार शैम्पू, कंडीशनर वगैरह चेंज करेंगे तो आपका जो स्कैल्प का पीएच बैलेंस होगा वो डिस्टर्ब हो जाएगा, आपके बाल काफ़ी ज़्यादा ड्राई, डैमेज, डल हो जाएंगे, ना ही आपके बालों में कोई शाइन आएगी इससे। तो इस करके फ्रेंड्स आपको एक ही शैम्पू, कंडीशनर और सीरम रखना चाहिए। आपको वीक में दो बार ऑयलिंग करनी चाहिए, दो बार हेयर वॉश करना चाहिए। जैसे समर्स है फ्रेंड्स तो आपको दो बार हेयर वॉश ज़रूर करना चाहिए वीक में।
तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो उसकी जो French braid है कितनी ज़्यादा सुंदर लग रही है। और हम बीच में अब फ्लावर्स लगाएँगे। आप चाहे तो ऐसे भी French braid कर सकते हो, आप चाहे तो फ्लावर्स को अवॉइड कर सकते हैं, बट हमारे पास ये फ्लावर्स थे तो इसी कारण हमने लगा दिए। तो बीच में हम लगाएँगे। कितनी ज़्यादा फ्रेंड्स अच्छा लुक आ गया है इससे फ्लावर से। या आपको किसी भी स्टोर से मिल जाएंगे। फ्लावर्स आपको ट्वेंटी रुपीज़ में काफ़ी ज़्यादा मिल जाएंगे। इसमें काफ़ी ज़्यादा कलर्स अवेलेबल हैं। आप चाहे तो इसमें ब्लैक, रेड, येलो कोई भी कलर ले सकते हैं। हमारे पास येलो और ये ब्लू कलर के फ्लावर्स लिए थे हमने। जैसे कि फ्रेंड्स हम पार्टी वगैरह में जाते हैं तो ये फ्लावर्स काफ़ी ज़्यादा अच्छे लगते हैं। हम जैसे कोई बन बनाएंगे और बीच में हम ये लगाएंगे तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा लुक आता है, यूनिक लुक आता है। आपका हेयर स्टाइल भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है, फैंसी लगता है। तो आप ये फ्लावर ज़रूर लगाएं, इससे आपका लुक काफ़ी ज़्यादा अच्छा आएगा, आपके बाल भी काफ़ी ज़्यादा अच्छे लगेंगे। आप इनमें कोई भी कलर ले सकते हैं, इनमें काफ़ी ज़्यादा कलर्स अवेलेबल हैं। फ्रेंड्स अगर आपको ये वीडियो थोड़ी सी भी हेल्पफुल लग रही है, अच्छी लग रही है, प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। ये फ्री ऑफ कॉस्ट है और इस वीडियो को शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ। तो आप हमने नीचे तक फ्लावर्स लगाए हैं। आप चाहे तो नीचे से पोनी भी कर सकते हो, इससे भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा लुक आता है। बट फ्रेंड्स बहुत ज़्यादा गर्मी है तो गर्मी के कारण हमने नीचे से ब्रेड ही की है। तो फ्रेंड्स आप फाइनल लुक देख सकते हो, उसका हेयर स्टाइल कितना ज़्यादा प्यारा हुआ है, कितनी अच्छी लुक आई है। बहुत ज़्यादा हेयर स्टाइल अच्छा लग रहा है ये वाला। अगर आप टीनेजर हो तो, तो आप ये हेयर स्टाइल काफ़ी ज़्यादा इजी कर, इजी से कर सकते हैं, ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता है इसको करने में और हेयर स्टाइल दिखने में भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है। ये आप पे डिपेंड है फ्रेंड्स कि आप फ्लावर्स लगाना चाहते हैं या नहीं। हमारे पास ये फ्लावर्स थे तो हमने ये फ्लावर्स लगा लिए, इससे लुक भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा आ रहा है और हेयर स्टाइल भी काफ़ी ज़्यादा प्यारा लग रहा है। अगर फ्रेंड्स ये वीडियो आपको थोड़ी सी भी हेल्पफुल लग रही है, प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। इसका आपको कोई भी चार्ज पे नहीं करना पड़ेगा। तो फ्रेंड्स ये थी आज की वीडियो। तो मिलती हूँ मैं आपसे अपनी नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, bye.